दोस्तों नमस्कार, चैनल में आपका स्वागत है। आप लोग मेरा चैनल लाइक कर रहे हैं और शेयर कर रहे हैं और सब्सक्राइब कर रहे हैं, उसके लिए शुक्रिया। कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट है, उसके रिगार्डिंग मैं बात कर देता हूँ। व्हाट्सएप पे ही आप लोग अगर फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग करवाना चाहते हैं तो व्हाट्सएप पे ही डिटेल प्रोवाइड करिए, हाई लिख के भेज दीजिए, मैं डिटेल प्रोवाइड कर देता हूँ और उन डिटेलों में से जो कुंडली सिलेक्ट होती है मैं उसकी रीडिंग करके लिंक व्हाट्सएप पे भेज देता हूँ। पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, जो लोग व्हाट्सएप पे मुझे डिटेल भेज रहे हैं और लिमिटेड आवर में भेज रहे हैं, जिसमें 24 आवर की लिमिट है या लिमिटेड पीरियड के लिए भेज रहे हैं चैट प्रोसेस पे, तो वो डिटेल्स चली जाती हैं कुछ आवर्स के बाद और फिर मैं उसकी रीडिंग नहीं कर पाता हूँ क्योंकि मैं उसी टाइम पे रीडिंग नहीं करता हूँ। तो उस आप लोगों को रिक्वेस्ट ये है जी कि अपना टाइम पीरियड वाला लिमिट वाला जो प्रोसेस है, अपना जो चैट है उसको बंद करके मुझे चैट में मैसेज ड्रॉप करिए ताकि आपका डिटेल मेरे पास परमानेंटली रह, रह पाए, एटलीस्ट उस टाइम तक रह पाए जब तक आपकी रीडिंग का प्रोसेस चल रहा है। तीसरा पॉइंट, अगर आप किसी और का चैनल सब्सक्राइब कर रहे हैं और मुझसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं जी कि मैं आपकी फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग कर लूँ, तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। मेरे चैनल को ही सब्सक्राइब करने पे मैं आपकी कुंडली सेलेक्ट करके रीड नहीं कर पाता हूँ सबकी, तो मैं दूसरे के चैनल की सब्सक्राइब कर, आप चैनल सब्सक्राइब करें और मेरे को रिक्वेस्ट करें जी कि मैं आपकी कुंडली चार्ट रीड कर दूँ, तो ऐसा होता नहीं है। तो प्लीज़ थोड़ा सा व्हाट्सएप पे और ज़रा यूट्यूब चैनल्स पे जो आप लोग फोकस कर रहे हैं उसको आप देख के मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब कर रहे हैं तो मेरे से रिक्वेस्ट करें, किसी और की चैनल सब्सक्राइब कर रहे हैं तो उससे रिक्वेस्ट करिए कि वो उसकी रीडिंग करे। अब इम्पॉर्टेंट थोड़ा सा एक चीज़, <clears throat> दिवाली जा चुकी है, आप लोग अपने जो भी नेगेटिव, आप कई सारी कुंडलियाँ मेरे पास आती हैं तो मैं उनको यही बोलूँगा जी कि दिवाली में जो नेगेटिविटी का जो शटर है उसमें सारा का सारा जो नेगेटिविटी का प्रोडक्ट है आपके दिमाग का और जो परेशानी है उसको बेच दीजिए, और नहीं बिका हुआ तो रद्दी में बेच दीजिए, और रद्दी में भी नहीं बिक रहा है तो उसे फेंक दीजिए और अपने दिमाग को क्लीन करके आगे बढ़िए, क्योंकि दिवाली के बाद का समय हो चुका है और अब आपके लिए जीवन का काफ़ी सारी नई चीज़ें शुरू होने वाली है। उसका रीज़न ये है कि कई सारी प्लानिटरी कंडीशंस चेंज हो रही हैं और कई सारे प्लैनेट्स, पावरफुल प्लैनेट्स, चाहे राहु हो, केतु हो, मंगल हो या गुरु हो, तीन चार महीने बाद गुरु भी अपना ट्रांजिट करने वाले हैं। तो आप लोगों को अब मेहनत करनी पड़ेगी। सबकी कुंडली के हिसाब से मैं यही बोलूँगा जी कि चाहे पर्सनल रीडिंग हो या ना हो, गोचर में राहु परिवर्तन कर रहा है और ये राहु परिवर्तन आपके लिए बहुत ही बड़ा बदलाव लाने वाला है अगले अठारह महीने में। तो प्लीज़ अपने आप को कहीं पे भी आपके अंदर कोई भी प्रोसेस, कहीं पे भी आपको लगता है जी कि आप में नेगेटिविटी है, सेल्फ एनालाइज करिए, किसी से पूछने का ज़रूरत नहीं है, सेल्फ एनालाइज करिए। अंदर की नेगेटिविटी और अंदर की जो भी चीज़ें हैं जो आपको लगती हैं आपको अच्छा नहीं प्रोटेक्ट कर रही है, उसको छोड़, उसको रियलाइज़ करिए, उसको समझिए और उसके बाद उस पर काम करिए और उसको इम्प्रूव करिए। बिकॉज ये राहु किसी के लिए काफ़ी अच्छा हो सकता है और किसी के लिए काफ़ी ज़्यादा घातक हो सकता है। लेकिन दोनों ही प्रोसेस में आप जब तक अपने आप को एनालाइज करके ग्रोथ की तरफ नहीं जाते हैं तब तक आप लोगों को रिजल्ट नहीं देगा। ये राहु काफ़ी ज़्यादा कई लोगों के लिए पॉजिटिव है, कई अज्योतिषी ये लोग चीज़ें बोल रहे हैं और ये सच भी है, उसको फोकस करिए प्लीज़। मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करूँगा, दिवाली जा चुकी है तो उसके साथ साथ अपने भी जो भी नेगेटिविटी उसे रद्दी के भाव बेच दीजिए। अगर नहीं मिल रहा, रद्द कबाड़ी वाला भी नहीं मिल रहा आपकी नेगेटिविटी के लिए खरीदने के लिए, तो फेंक दीजिए, उसको लेके मत चलिए। अपनी पर्सनल लाइफ की प्रॉब्लम से कोई भी प्रॉब्लम से उसको लेके मत चलिए, यही आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा। अब दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि आप लोगों को जैसे मैं हर बार बोलता हूं, अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप लोगों को रिक्वेस्ट है कि चैनल सब्सक्राइब करिए और डिस्क्रिप्शन में जो नंबर है उस पर आप मुझे व्हाट्सएप ड्रॉप कर दीजिए। अगर आपकी कुंडली सिलेक्ट होती है तो फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग में आपका भी सिलेक्शन प्रोसेस में आपके भी दो सवालों के जवाब दे दूंगा। व्हाट्सएप ही करिएगा क्योंकि व्हाट्सएप पर ही मैं रिस्पॉन्स दूंगा फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग के लिए। पर्सनल रीडिंग के लिए आप कॉल जरूर कर सकते हैं, एक नॉमिनल चार्जेस होता है वो आप पे करेंगे तो आपकी पर्सनल रीडिंग हो जाएगी। बहरहाल अब जो पहली कुंडली है उसकी रिगार्डिंग बात कर लेते हैं। जो 15 November की जो ला जो सिलेक्टेड कुंडली है उसकी प्रोसेस मैंने शुरू कर दिया है। जो जो कुंडली सिलेक्ट होती चली जाएगी उस उसका वीडियो मैं बनाता चला जाऊंगा। आप लोगों को उम्मीद, आप लोगों से उम्मीद ये करता हूँ जी कि आप लोग अपना अपनी आप लोग थोड़ा सा वेट कर लें, एक हफ्ते के अंदर अंदर कोशिश करूँगा जी कि जितनी भी कुंडलियाँ हैं उनकी रीडिंग हो जाए। आज भी मल्टीपल कुंडलीज की रीडिंग करने वाला हूँ तो उन कुंडलीज की रीडिंग कर लेता हूँ जो जो कुंडली इस बार सिलेक्ट हुई है, ठीक है। तो पहला कुंडली एस के जी का है। एस के जी आपका लास्ट मोबाइल नंबर है 8629। तो व्हाट्सएप पे आपने जो मुझे डिटेल दिया उस व्हाट्सएप का नंबर है 8629। आपके दो सवाल है, करियर से रिलेटेड है और मैरिड लाइफ और लव अरेंज, लव मैरिज हो गई, अरेंज मैरिज, इसके ऊपर सवाल है, इसके रिगार्डिंग हम बात कर लें। एस के जी आपके दो जो सवाल है उसमें एक है मैरिड लाइफ को लेके और उसमें आप पूछ रहे हैं जी कि लव होगा या अरेंज होगा। तो मैं आपको इतना बता देता हूँ जी कि आपकी कुंडली में, एक सेकंड, ओके ओके, आपकी कुंडली में देखिए आपकी कुंडली कुंभ लगन की है। कुंभ लगन में शनि आपका कारक है, लग्न लग्नेश है, वो पंचम स्थान में जाके बैठा हुआ है जो कि अच्छी पॉइंट है, और पंचम स्थान से सप्त सातवें घर को देख रहा है। अगर आप देख पाएँ तो आपका आपकी कुंडली में नंबर थोड़ा सा छुपा के देखेंगे तो आपकी कुंडली में सैटर्न जो है सेवेंथ फिफ्थ हाउस में बैठा हुआ है और सेवेंथ हाउस को देख रहा है, सेवेंथ हाउस को देख रहा है अगर आप देख पाएँ तो आपकी कुंडली में, ठीक है। जुपिटर आपके सेवेंथ हाउस में बैठा हुआ है जो कि पॉजिटिव है, और वीनस आपके लगन में बैठा है जो कि बहुत ही पॉजिटिव है। कुंभ लगन में शुक्र जो होता है योगकारक प्लैनेट होता है। योगकारक प्लैनेट होने के कारण अगर वो शुक्र कहीं पे भी पॉजिटिव जगह में और बैठ जाए तो ये बहुत अच्छा होता है। शुक्र का शनि के साथ मित्रता होती है और इस कारण मैं आपको ये बोलूँगा कि अगर लगन में शुक्र बैठा हुआ है तो लव मैरिज होने के ज़्यादा चांसेस है। साइमल्टेनियसली भी बोलूँगा कि शनि की तीसरी तीसरी दृष्टि पड़ रही है पंचम स्थान से, तो आपकी रिलेशनशिप मतलब गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड के घर में बैठा हुआ शनि यहाँ पे डिले ज़रूर करेगा मैरिज में, लेकिन अगर आप अगर डिले करके शादी करते हैं तो आपकी पसंद की शादी होगी। और आपके गुरु लगन सातवें स्थान में बैठा हुआ है तो इस कारणवश ये भी ज़रूर बोलूँगा कि आपके घर वालों की पसंद से ये शादी ज़रूर होगी। लेकिन यहाँ पे कहीं ना कहीं एक चीज़ ज़रूर बोलूँगा जी कि आपका जो लग्नेश है सातवें घर का, मतलब आपके सातवें घर का जो मालिक है वो सूर्य होके बारहवें घर में बैठा हुआ है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे आपसे उनकी कम्युनिकेशन या हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम उनके हो सकते हैं। और हो सकता है जी कि वो आपके बर्थ प्लेस से दूर की कहीं की हो या वो दूर कहीं रहती हो या उनका उनका जो वो जो पर्सनैलिटी है वो इस कंट्री की ना हो या आप डिफरेंट स्टेट्स की हो, स्टेट की हो। तो आपकी पसंद की शादी ज़रूर होगी। चांसेस यही है, चांसेस ये है जी कि आप लव मैरिज करें और जिनसे करें वो काफ़ी आपकी पर्सनैलिटी काफ़ी सुंदर है और उन जिनसे आप शादी करेंगे वो और जिनसे आप शादी करेंगे वो भी काफ़ी समझदार होंगे, क्योंकि गुरु आपके सप्तम स्थान में बैठा हुआ है जो कि बहुत अच्छा है। शनि की दृष्टि के कारण थोड़ा सा लव में शा, शादी में डिले हो सकता है, लेकिन जो रिलेशनशिप है उसमें शनि ज़रूर यहाँ पे थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन ज़रूर देगा। लेकिन सोच समझ के अगर आप काम करेंगे और अगर आप थोड़ा सा रिलैक्स होकर काम करेंगे तो ज़रूर ये आपके लिए लव मैरिज की तरफ इंडिकेट करता है। हालाँकि ज़्यादातर चांसेस ये लव मैरिज की तरफ ही इंडिकेट करता है। तो मेरी तरफ से तो मैं आपको लव मैरिज के लिए एडवाइस दूंगा, लेकिन फैमिली का सपोर्ट ज़रूर लेके रहेगा, क्योंकि फैमिली का सपोर्ट यहाँ पे मिलेगा, ज़रूर मिलेगा, मदर का सपोर्ट ज़रूर मिलेगा और आपकी शादी के बाद आपका ग्रोथ होगा। लेकिन ये बर्थ प्लेस से दूर अगर किसी लड़की से आप शादी करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा, लव मैरिज अच्छी रहेगी। थोड़ा सा सूर्य के उपाय ज़रूर करिएगा, क्योंकि सूर्य यहाँ पे वीक है, सूर्य शनि के घर में बैठे हुए हैं और सूर्य शनि के घर में बैठे हुए कंफर्टेबल नहीं है, तो आपके एक्सपेंसेस और आपके हेल्थ को लेकर थोड़े से प्रॉब्लम हो सकते हैं। हालांकि आपने ये पूछा नहीं है तो मैं इसके रिगार्डिंग और जवाब नहीं दूंगा। आपके दो सवालों के फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग में होता है। आपने करियर के रिगार्डिंग दूसरा सवाल पूछा। देखिए मैंने जैसे आपको पहले ही बोला जी कि शुक्र योग कारक प्लेनेट है और आपके लगन में बैठा हुआ है, डिले ज़रूर करेगा यहाँ पे लगन का, लगन का मालिक, क्योंकि शनि लगन का मालिक है। अगर आपने लॉ से रिलेटेड पढ़ाई करी है, क्योंकि जुपिटर की महादशा चल रही है आपकी और 2028 तक आपकी जुपिटर की महादशा चलेगी इस वक्त, उसके अंदर हाँ ज़रूर ये भी बोलूँगा जी कि दो हज़ार मार्च के 2023 तक आपका हो सकता है कोई लव अफेयर रहा होगा, लेकिन अभी वो कंफर्टेबल लव अफेयर पता नहीं रहा है कि नहीं रहा है, क्योंकि अभी सूर्य के अंतर अंतर्दशा चल रही है गुरु के अंदर। शुक्र की जब अंतर्दशा चल रही थी मार्च तक, तब हो सकता है आपके अच्छा रिलेशनशिप चल रहा हो, लेकिन अब यहाँ पे कहीं ना कहीं कॉम्प्लिकेशन कहीं ना कहीं दिखा रहा है, वो सॉल्व होगा। वो मून का अगर मून की जब अंतर्दशा लगेगी तब कुछ हद तक ये सॉल्व हो जाएगा। आप अब एट प्रेजेंटली ज़रूर अगर मैं आपको बोलूँगा थोड़ा स्ट्रगलिंग पीरियड, लेकिन मून भाग्य स्थान में बैठा हुआ है और आपका छठे घर का मालिक, अगर शॉर्ट टर्म में बोला जाए तो छठे घर का मालिक होकर मून अगर भाग्य स्थान पर बैठा हुआ और शुक्र के घर में बैठा हुआ है तो ज़रूर आपको यहाँ पे आप पोलाइटली और सॉफ्टली कहीं ना कहीं आप अपने जो डिस्प्यूट्स है और जो प्रॉब्लम्स है उसको सॉल्व करेंगे। कहीं ना कहीं आपके कोई डिस्प्यूट्स अगर हों तो वो सॉल्व हो जाएंगे। आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी अगर अगर आप परस्यू करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप परस्यू कर सकते हैं, आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आपकी एज अभी कम है, मेरे हिसाब से 19 साल प्लस है आपका एज, तो आप ज़रूर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी आप कोशिश करिए, गवर्नमेंट जॉब का आप कोशिश कर सकते हैं। हालांकि यहाँ पे बैठा हुआ गुरु जो सातवें घर में बैठा हुआ है और आयुष का मालिक होकर सातवें घर में बैठा हुआ, ये कहीं ना कहीं दिखाता है जी कि पार्टनरशिप से कहीं ना कहीं आपको थोड़ा फ़ायदा मिलेगा। लेकिन मैं आपको सलाह यही दूंगा जी कि यहाँ पे पार्टनरशिप ना करें, दूर की पार्टनरशिप करें, मतलब दूर दूर से राम राम करके अगर आप पार्टनरशिप करना चाहे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि सूर्य यहाँ पे छठे स्थान में बैठा हुआ है। तो पार्टनरशिप आप ज़रूर करिए, कर सकते हैं, लेकिन दूर दूर से करिएगा। ज़्यादा क्लोजली पार्टनरशिप करेंगे, ज़्यादा इन्वेस्ट करेंगे पार्टनरशिप में तो लॉस होने के थोड़े बहुत चांसेस हैं। तो गुरु की यहाँ पे अगर आप करियर रिलेटेड बात करूँ तो गुरु से रिलेटेड आप कुछ भी काम कर सकते हैं, शुक्र से रिलेटेड आप कुछ भी काम कर सकते हैं, शनि से रिलेटेड आप कुछ भी काम कर सकते हैं। सेकंड हाउस में मंगल बैठा हुआ है, मंगल सेकंड हाउस में बैठने के कारण कहीं ना कहीं प्रॉपर्टी से आपको लाभ ज़रूर मिलेगा, पैसा ज़रूर मिलेगा आपको, और आपकी शादी के बाद हो सकता है आपको पैसा ज़्यादा अच्छा मिले या बिजनेस प्रोफाइल से आपको ज़्यादा अच्छा पैसा मिले। लेकिन यहाँ मंगल कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन में और कहीं ना कहीं प्रॉपर्टी लॉस भी दिखाता है। तो कहीं ना कहीं मैं ये ज़रूर बोलूँगा, गुरु सप्तम स्थान में बैठ के कहीं ना कहीं लव मैरिज की तरफ ही दिखाता है, क्योंकि गुरु सप्तम स्थान में बैठ के वहाँ के घर को थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड कर देता है। तो लव मैरिज करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, अरेंज मैरिज करेंगे तो थोड़ा प्रॉब्लम रहेगा। आप करियर के रिलेटेड मैं ये बोलूँगा, आप प्रॉपर्टी से रिलेटेड काम कर सकते हैं, प्रॉपर्टी से रिलेटेड काम कर सकते हैं। इंटीरियर डेकोरेशन का अगर आप काम करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। अगर आप कहीं ना कहीं ब्यूटी रिलेटेड कोई काम करते हैं, जैसे आप लग्जरी गुड्स की प्रोडक्ट की काम करते हैं, जैसे जिम का हो गया, ब्यूटी पार्लर हो गया, या आप कोई भी काम कर लीजिए जैसे टूर एंड ट्रैवल का काम हो गया या कार डीलरशिप वगैरह कुछ भी काम करते हैं तो उसमें आपके लिए अच्छा फ़ायदा मिलेगा। मेरे एडवाइजरी में कहीं ना कहीं प्रॉपर्टी में अगर आप लग्जरी काम करते हैं या आप कहीं ना कहीं अगर कार डीलरशिप या कोई भी लग्जरी काम करते हैं जो वीनस और सैटर्न का कंबाइन करके कुछ भी काम हो, जैसे सैटर्न रिप्रेजेंट करता है मेटल को, प्रॉपर्टीज़ को, और मंगल रिप्रेजेंट करता है प्रॉपर्टीज़ को, और वीनस रिप्रेजेंट करता है लग्जरी, ब्यूटी एंड करिश्मा को। तो इन सब चीज़ों को अगर आप पर्सनैलिटी में इंक्लूड करके इसमें अगर आप काम करें प्रोफाइल में तो आपके लिए अच्छा रहेगा। हालांकि अगर आप गवर्नमेंट जॉब भी ट्राई करना चाहें तो बिल्कुल कर सकते हैं। चांसेस थोड़े से कम हो जाते हैं क्योंकि सूर्य यहाँ पे ट्वेल्थ हाउस में बैठा है, तो बर्थ प्लेस से दूर अगर आप अप्लाई करते हैं तो होता है। लेकिन मेरे एडवाइस में आप अगर बिजनेस करते हैं, फादर का अगर कोई बिजनेस है या आपकी मदर का कोई बिजनेस है, मदर के साथ कोई बिजनेस करते हैं तो आपको ज़रूर बेनिफिट मिलेगा। या आपकी वाइफ के साथ फ्यूचर में या पार्टनरशिप में, रिलेशनशिप में किसी के साथ काम करते हैं उसमें भी बेनिफिट मिलने के चांसेस है। पर संभल के रहिएगा, कहीं ना कहीं ज़्यादा अटैचमेंट कहीं ना कहीं लॉस करवा सकती है। तो ये रहा आपके करियर से रिलेटेड एडवाइस। टीचिंग में भी आप जा सकते हैं, टीचिंग भी आपके लिए अच्छा रहेगा। तो teaching, property, interior decoration, car dealership, कोई भी रिलेट, कोई भी बिजनेस जो शुक्र से रिलेटेड हो और शनि से रिलेटेड हो और गुरु से रिलेटेड हो, जैसे टीचिंग हो गया गुरु से रिलेटेड, शनि से रिलेटेड, लॉ हो गया गुरु भी लॉ से रिप्रेजेंट करता है और कहीं ना कहीं प्रॉपर्टी मंगल रिप्रेजेंट कर रहा है, शुक्र रिप्रेजेंट कर रहा है, तो आपके प्लैनेट्स काफ़ी अच्छे बैठे हैं और तीसरे स्थान में राहु बैठा है, तो आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम से भी आप क्लियर करके निकल सकते हो। और अभी जो समय दिखा रहा है गुरु के अंदर शुभ मून, तो हो सकता है आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम देके भी गवर्नमेंट जॉब की तरफ भी अग्रसर हो सकते हैं, जा सकते हैं, उससे भी आपको पैसा मिल सकता है। आपकी मर्जी है, ये आपका चॉइस है। ये सोच के चलिएगा कि जो आपकी मन हो वो करिएगा, क्योंकि यहाँ पे कहीं ना कहीं शुक्र शनि पाँचवें स्थान में बैठा है तो आपका लक ज़रूर फेवर करेगा, लेकिन डिले करेगा, थोड़ी मेहनत ज़रूर करनी पड़ेगी, फिर ही आपको फ़ायदा मिलेगा। लेकिन जो पसंद है उसी में आप मेहनत करेंगे तो अच्छा रहेगा, जो पसंद नहीं उसमें करेंगे तो मन नहीं लगेगा और वो हाफ हार्टेड एफर्ट्स में आपका सक्सेस नहीं मिलेगा। तो बहरहाल उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया हो जी कि मैं आपको क्या कहना चाह रहा हूँ। ठीक है एस के जी, उम्मीद करता हूँ आपको आप मेरी रीडिंग समझ में आई हो। प्लीज़ लाइक एंड कमेंट अगर आपको पसंद आता हो तो। दूसरी रीडिंग कर लेते हैं। ये जो रीडिंग है वो है दूसरी कुंडली, अच्छा दूसरी कुंडली होने से पहले एक चीज़ पॉइंट रह गया। एस के जी आपके आप मांगलिक भी हैं, मून चार्ट से आप मांगलिक है, तो इसकी इस कारणवश में आपको बोलूँगा जी कुंडली मिलाप करके शादी करिएगा और थोड़ा डिले करके शादी करिएगा। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट था, ये रह गया था, तो ये पॉइंट मैं आपको बोल दूँ। एस के जी आप मांगलिक भी हैं, ठीक है, तो मून चार्ट से आप मांगलिक हैं, इसको ध्यान पर रख के आप शादी करिएगा। फ्यूचर में कभी भी करें तो लव मैरिज की तरफ ही ये भी डिनोट करता है, पसंद की शादी करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब बात कर लेते हैं साहिल जी। साहिल जी आपका लास्ट मोबाइल नंबर है वन सेवन वन फाइव। आपने भी करियर और लव लाइफ के रिगार्डिंग पूछा है। पहला पॉइंट तो ये पूछा जी कि सर लव लाइफ कैसा रहेगा। देखिए ऐसा है, आपका लव लाइफ अभी सूर्य की महादशा चल रही है, आपकी सूर्य की महादशा में शुक्र की अंतर्दशा चल रही है, इसलिए आप थोड़ा सा लव लाइफ की तरफ ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। लेकिन मैं एक चीज़ आपको बता दूँ जी कि इस टाइम पर सूर्य की महादशा जो चल रही है दो हज़ार चौबीस तक ही चलने वाली है और वो आठ जुलाई मतलब आठवां महीना मतलब अगस्त तक चलेगी, उसमें शुक्र की अंतर्दशा चल रही है। देखिए आपके साथ प्रॉब्लम यहाँ पे एक ही चीज़ है, देखिए सूर्य पंचम स्थान में बैठा है, आप थोड़ा सा ऑथोरेटिव पर्सनैलिटी के हैं। अगर आप लव मैरिज कर रहे हैं तो एडवाइजरी ये देखिए कि कोई समय समय से मतलब जो गिव अप करने वाली पर्सनैलिटी है ऐसे लोगों से, क्योंकि आपके सातवें स्थान पे मून बैठा हुआ है, जुपिटर के घर में बैठा है, जुपिटर आय के घर में बैठा है, इलेवन थाउजेंड बैठा हुआ है, लेकिन वो शनि के साथ बैठा हुआ है और शनि यहाँ पे नीच का बैठा हुआ है इलेवेंथ हाउस में। हालांकि नीच का शनि भी यहाँ पे ग्यारहवें घर में बैठा है, नेगेटिव असर नहीं देगा, लेकिन कहीं ना कहीं जुपिटर को ज़रूर अफेक्ट करेगा, पैसे को रिलेटेड स्ट्रगल ज़रूर करेगा, लेकिन पैसा ज़रूर मिलेगा क्योंकि गुरु यहाँ पे ग्यारहवें घर में मित्र राशि में बैठा हुआ है। लेकिन शनि की महादशा अंतर्दशा में आपको प्रॉब्लम ज़रूर फेस करनी पड़ेगी। दूसरा पॉइंट यहाँ पे ये है कि शनि के साथ गुरु के बैठने के कारण नाइन्थ हाउस जो आपका मैरिज का हाउस है थोड़ा सा वीक हो जाता है और आपका वर्क का हाउस भी थोड़ा सा वीक हो जाता है। लेकिन यहाँ पे वर्क आपको अच्छा मिलेगा क्योंकि सूर्य आपके ल, आपके लगन में बैठा हुआ है। आपका लगन जेमिनी है और जेमिनी में आपका सूर्य लगन में ही बैठा हुआ है और सूर्य तीसरे स्थान का मालिक होके पहले स्थान में बैठा है। तो आप भी कोई भी गवर्नमेंट जॉब या ऑथोरेटिव ऑथोरेटिव जॉब करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। आपको गवर्नमेंट जॉब के लिए ज़रूर ट्राई करना चाहिए। आपकी एज अभी ट्वेंटी फोर प्लस है तो आप ज़रूर गवर्नमेंट जॉब के लिए ट्राई करिए। आपको गवर्नमेंट जॉब इस पॉइंट पर मिल सकता है और अभी नहीं मिला तो मून रिलेटेड काम भी आप कर सकते हैं। आपका आप अगर बिजनेस करना चाहें तो बिजनेस भी अपनी फैमिली का डील कर सकते हैं। ये बिजनेस हो सकता है जी कि आपकी फैमिली का बर्थ प्लेस से दूर हो, या ये हो सकता है जी कि आपका बिजनेस जो फैमिली का हो वो कोई लिक्विड रिलेटेड बिजनेस हो या कॉस्मेटिक रिलेटेड या कोई भी पानी से रिलेटेड बिजनेस हो। अगर ऐसा कोई बिजनेस है तो आप उसको फॉलो अप कर सकते हैं, उसमें आपको लाभ मिलेगा। शादी के बाद भी आपको लाभ मिलेगा और पार्टनरशिप में भी आपको लाभ मिल सकता है।
आपको पैसा ज़रूर मिलेगा और यहाँ पे आपको फैमिली से सपोर्ट ज़रूर मिलेगा। अब बात कर लेते हैं लव मैरिज की। देखिए आपकी कुंडली में मैं एडवाइजरी यही दूंगा जो कि मंगल आपके पाँचों स्थान में बैठा हुआ है, जो कि गर्लफ्रेंड और रिलेशनशिप के ही डोनेट करता है और आपका रिलेशनशिप ज़रूर यहाँ पे अच्छा रहेगा अगर आप इसको रिलेशनशिप में ही रखते हैं। शादी की तरफ फोकस अगर लीन करेंगे तो कहीं ना कहीं यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, क्योंकि यहाँ पे जो मून बैठा हुआ है सेकेंड हाउस से छठा होके बैठा हुआ है और अपने घर से छः आठ का रिलेशनशिप बना रहा है। और शुक्र भी यहाँ पे जो आपका जो रिलेशनशिप का जो आप हम देखते हैं लव अफेयर्स को रिलेटेड जो मार्स और शुक्र को देखते हैं तो हम देखते हैं यहाँ पे जो कि शुक्र अगर दूसरे घर में बैठा हुआ है, लेकिन वो जो बैठा हुआ है पंचम स्थान में बारहवें स्थान का मालिक होकर बैठा हुआ है, तो बार पंचम स्थान तो अच्छा है लेकिन बारहवें स्थान का भी मालिक होकर सेकेंड हाउस में बैठा और मारक होकर बैठा है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे रिलेशनशिप में कहीं ना कहीं ये कहीं ना कहीं थोड़ा प्रॉब्लम ज़रूर डिनोट करता है। फैमिली के साथ कहीं ना कहीं प्रॉब्लम ज़रूर डिनोट करता है, जो कि फैमिली थोड़ा सेटिस्फैक्ट्री नहीं होगी आपके रिलेशनशिप को लेके। और दूसरा पॉइंट तो वो ये है जी कि सन आपके लगन में बैठने के कारण आप ऑथोरेटिव होंगे, आप फोर्स वाले इन्फोर्स करने वाली पर्सनैलिटी हैं और इस कारणवश हो सकता है आप कम्युनिकेशन में ज़रूर अच्छे हो सकते हैं क्योंकि वो दूसरे घर में बैठा है, लेकिन आपकी पर्सनैलिटी थोड़ी सी ऑथोरेटिव हो सकती है और इस कारणवश आगे का पर, आप आपकी पर्सनैलिटी में कहीं ना कहीं लव मैरिज में आ, थोड़ा सा इंडिया इंडिपेंडेंस ज़रूरी होती है। बहुत ही कम लोग होते हैं जो लव मैरिज में इंडिपेंडेंस नहीं फॉलो करते। तो मैं आपको एडवाइजरी यही दूंगा जी कि लव मैरिज भी करें तो उसको फैमिली अप्रूवल लेके करें, क्योंकि मून यहाँ पे सेवन थाउजेंड बैठा हुआ है, मदर का अप्रूवल ज़रूर ले लें क्योंकि मदर का अप्रूवल मिलेगा तो अच्छा रहेगा। और यहाँ पे फैमिली का अप्रूवल ज़रूर ले लें क्योंकि अगर कहीं ना कहीं अगर फैमिली अप्रूवल नहीं मिला तो ज़रूर प्रॉब्लम होगी। करियर रिलेटेड मैंने आपको बोल ही दिया है। और शनि भी यहाँ पे थोड़ा सा डाउन बैठा हुआ है और शनि दूसरे घर का मालिक होकर और नवम भाग का मालिक होकर इलेवन थाउजेंड बैठा है, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं फैमिली और फादर का सपोर्ट कहीं आ, कहीं ना कहीं थोड़ा प्रॉब्लम देता है। तो मैं यही बोलूँगा जी कि आप प्रोफाइल फैमिली से अप्रूव करवा के अगर आप अपनी लव लाइफ चलाते हैं या अरेंज मैरिज करते हैं, आपकी कुंडली में अरेंज मैरिज करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अरेंज मैरिज करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा अगर आप उसमें फोकस करते हैं। तो अगर आप लव मैरिज भी कर रहे हैं या आपका लव अफेयर के रिलेटेड पूछ रहे हैं तो 2024 तक लव अफेयर ज़रूर चलेगा, लेकिन उसके बाद कहीं ना कहीं अभी भी डिसअपॉइंटमेंट कहीं ना कहीं रहेगी बिकॉज ऑफ योर कम्युनिकेशन और somewhere some of your own thinking. और अगर वो नहीं है तो 2024 के बाद आपकी लव लाइफ में ये सीरियसली आप तभी ले पाएंगे जब अपने घर के घर के अप्रूवल ज़रूरी है, घर का अप्रूवल नहीं लेंगे तो दिक्कत है। करियर के रिलेटेड यही बोलूँगा जी कि कोई भी रिलेटेड काम अगर आप गवर्नमेंट रिलेटेड काम करते हैं तो आपको इनकम अच्छी मिलेगी, क्योंकि दस दसवें घर का मालिक अपने से ग्यारहवा होगा दूसरा होकर बैठा है, तो गवर्नमेंट जॉब से भी आपको गुरु का भी गुरु गवर्नमेंट जॉब को रिप्रेजेंट करता है और सूर्य भी गवर्नमेंट जॉब को रिप्रेजेंट करता है, दोनों की प्लेसमेंट अच्छी है। और मंगल की दृष्टि पड़े, हालांकि मंगल अच्छे घर में नहीं बैठा हुआ, लेकिन फिर भी मंगल की दृष्टि यहाँ पे अच्छा रिजल्ट देगी आपको, क्योंकि यहाँ पे मंगल भी आपका हाँ, आयुष होके पंचम स्थान में बैठा और दृष्टि दे रहा है वहाँ पे, तो आपके लिए मंगल, आप कोई भी अगर स्पोर्ट्स रिलेटेड भी काम करें गवर्नमेंट जॉब में या कुछ भी काम अगर गवर्नमेंट में करते तो अच्छा रहेगा, या कोई भी ऐसा काम जो अथॉरिटिव या पॉलिटिक्स वगैरह भी आप करना चाहें तो आप कर सकते हैं, ये भी गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट कर कुछ भी काम अगर आप ऐसा करें जो अथॉरिटी रिलेटेड काम हो तो उसमें आप कर सकते हैं। बस पोलाइटनेस रखिएगा, नहीं तो शनि यहाँ पे कहीं ना कहीं लॉस ज़रूर दिखाएगा आपके करियर में। बहरहाल यही आपको आपके लिए एडवाइजरी रहेगा। हाँ, अगर आप बिजनेस पे फोकस करते हैं तो लिक्विड रिलेटेड बिजनेस या मून रिलेटेड बिजनेस करें, या मून अगर आपने बर्थ प्लेस से थोड़ा दूर कोई बिजनेस करें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। तो ये रहा साहिल जी आपके लिए, आप मेरी उम्मीद, मैं उम्मीद करता हूँ जी कि आपके लिए भी आपकी रीडिंग मैंने जितनी हो सके उतनी क्लियर कर दी है। आप अगर पसंद आए तो ज़रूर कमेंट और लाइक करिएगा। हाँ जी, अब ये जो तीसरी कुंडली है वह विश्वरंजन की है, विश्वरंजन की है, ये बत्तीस साल की है और मैम आपका जो नंबर है लास्ट है फोर नाइन फाइव ज़ीरो है, फोर नाइन फाइव ज़ीरो आपका जो व्हाट्सएप नंबर है, आपने मुझे जिससे डिटेल भेजा उसका लास्ट नंबर फोर नाइन फाइव ज़ीरो है, ठीक है। आ, आपका सवाल ये है जी कि मेरी सेकंड मैरिज होगी कि नहीं होगी। आपका एक ही सवाल है कि सेकंड मैरिज होगी कि नहीं होगी। देखिए, शुक्र आपका डेबिलिटेटेड है और 2020 तक मेरे हिसाब से शुक्र की महादशा चल रही होगी और शायद अगर आपका डिवोर्स वगैरह हुआ होगा तो 2020 के आसपास हुआ होगा, या आपका कोई भी रिलेशनशिप में जो भी चीज़ हुई है, डेथ हुई है या किसी की कुछ भी हुई है, वो 2020 के आसपास हुई होगी या उससे उसके बाद हुई होगी। तो अब बात ये आती है कि आप जो ये सवाल पूछ रहे हैं कि मेरे कुंडली में सेकेंड मैरिज है कि नहीं है, देखिए शादी जो है वो कोई भी कर सकता है, दूसरी शादी क्या तीसरी भी चौथी भी कर सकता है, लेकिन हाँ सक्सेस है कि नहीं अगर आप ये समझना चाहती हैं तो मैं आपको ज़रूर ये बोलूँगा जी कि शादी में आपका थोड़ा सा डिले प्रोसेस है। शनि यहाँ पे टोटल सेटिस्फेक्शन नहीं देगा शादी में, क्योंकि शनि यहाँ पे आपके सातवें घर में बैठा हुआ है, मैरिज के हाउस में शनि बैठा हुआ है, लेकिन वो अपने घर में बैठा हुआ है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अगर आप समझदारी से अपने आप को रिजॉल्व करके पर्सनैलिटी बनाती हैं, अगर आप बिना एक्सपेक्टेशन के काम करती हैं अपने लाइफ में, आप सिर्फ ये गोल रखें जी कि पीस ऑफ माइंड चाहिए और ऐसी पर्सनैलिटी के शादी करूं जो मुझे पीस ऑफ माइंड दे, ना कि पैसा रिलेटेड अगर आप सोच रही हैं या आप सोच रहे हैं मुझे ग्रोथ मिल जाए शादी के बाद, तो ये शनि आपके लिए पॉजिटिव नहीं रहेगा, क्योंकि आपका लगन कैंसर है और कैंसर में ही मून आपके लगन में ही बैठा हुआ है, मतलब मून यहाँ पे पॉजिटिव है, बहुत स्ट्रांग है। इसमें सिर्फ एक नेगेटिविटी है कि शनि आपके सातवें घर में बैठा हुआ है और वो सीधी दृष्टि सातवीं दृष्टि लगन को दे रहा है। अगर लगन पे शनि की दृष्टि और मून अगर वहाँ पे बैठा हुआ है, दो चीज़ें नेगेटिव हो जाती हैं। पहला तो आपका वीनस यहाँ पे नीच का बैठा हुआ है तीसरे घर में, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं रिलेशनशिप और बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड से, बॉयफ्रेंड से कहीं ना कहीं डिसअपॉइंटमेंट मिलती है और कहीं ना कहीं मून यहाँ पे जो लगन में बैठा है स्ट्रांग है, लेकिन उस पर शनि की दृष्टि के कारण कहीं ना कहीं मैरिज से डिससेटिस्फेक्शन, इल्यूजन, जो सेटिस्फेक्शन का जो एक भाव है उसको सेपरेट करता है। और वो क्यों सेपरेट करता है? कहीं ना कहीं अगर आप कहीं ना कहीं अपनी एक्सपेक्टेशन रखेंगी कि पैसा मिले, ग्रोथ मिले, या एक्सपेक्ट करेगी उस आदमी से कुछ मिले, तो आपको सेटिस्फेक्शन यहाँ पे शनि, शनि नहीं देगा। लेकिन अगर आप शनि से ये एक्सपेक्ट करें कि मेरी शादी हो उस इंसान से जो व्यवहार में अच्छा हो, बिहेवियर में अच्छा हो, जिसकी पर्सनैलिटी एक हेल्पिंग पर्सनैलिटी हो, जो सच में मुझको पसंद करता हो, जो सच में मेरी केयर करता हो, और अगर और मैं सच में उसको लेके जो दिल का आपका भाव है जी कि ये आदमी बहुत अच्छा है और आप सच में किसी से प्यार करती हैं और वो सच में आप किसी में इंटरेस्टेड हैं, अगर वैसी पर्सनैलिटी से अगर आप शादी कर रही हैं और गिव अप करने के लिए राजी हैं और वर्कआउट करने के लिए राजी हैं, तो ये शनि आपको नेगेटिव ऐसे इफेक्ट नहीं देगा। मेटेरियलिस्टिक चीज़ों से आप दूर रह के अगर शादी करती हैं तो ये शनि आपको नेगेटिव इफेक्ट नहीं देगा। शनि ये रीज़न कभी भी इस चीज़ को डिनाई नहीं करेगा। दसवें घर में जरूर, सातवें घर में शनि बैठा और अपने लगन में बैठा हुआ है, ज़रूर कोई कई लोग ये बोलेंगे जी कि ये शादी के लिए अच्छा नहीं है, मैं भी ये बोलूँगा, लेकिन वो मेटेरियलिस्टिक वर्ल्ड के लिए, अगर मेटेरियलिस्टिक वर्ल्ड से थोड़ा सा दूर हट के आप शादी करना चाहते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं। अब बात कर लेते हैं जी कि बाकी प्लैनेट और महादशाओं का क्या असर है। सूर्य की महादशा चल रही है, 2026 तक चलेगी सूर्य की महादशा। यहाँ कहीं ना कहीं सूर्य मंगल के साथ पंचम स्थान में बैठा है, जो कि अच्छा स्थान में बैठा है सूर्य। यहाँ पे आप अगर अपने रिलेशनशिप को फोकस करती हैं, रिलेशनशिप की तरह, जैसे बॉयफ्रेंड की तरह आप किसी को डील करती हैं, अगर आप किसी के साथ लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप में जाना चाहती हैं तो ये टाइम बहुत अच्छा है। लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप में जाने के बाद उस इंसान को समझने के बाद एक ऑथोरिटी फिगर, क्योंकि आप कहीं ना कहीं अपने आप को गिव अप करते हैं, आप बहुत ठंडे दिमाग से अपना फोकस ज़रूर है, लेकिन आप बहुत ठंडे दिमाग से काम करते हैं, क्योंकि सूर्य मून आपके पाँच चौथे स्थान में बैठा हुआ है। लेकिन शनि कहीं ना कहीं आपको एक्सपेक्टेशन दे देता है, मेटेरियलिस्टिक वाला मेटेरियलिस्टिक वाला एक्सपेक्टेशन देके आपको खींचने की कोशिश करता है उस चीज़ से, और वहीं पे आपको डिसअपॉइंटमेंट मिलती है, तो मन का भाव वहाँ ख़राब हो जाता है। तो मैं यही बोलूँगा जी कि यहाँ पे लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप में अगर आप जाएँ इंस्टेड ऑफ शादी, शादी हो जाएगी जब होनी होगी हो जाएगी, ये सोच के अगर आप चले तो ये सूर्य आपको ज़रूर यहाँ पे कहीं ना कहीं आपको बेनिफिट देगा रिलेशनशिप को लेके। शादी एक स्टिग्मा है, एक स्टिकर है, लेकिन एक्चुअल में लाइफ जीने के लिए एक पार्टनर की ज़रूरत हो, अगर वो सोच के चलेंगी तो सूर्य यहाँ पे आपको कोई दिक्कत नहीं देगा। हाँ, वो पर्सनैलिटी थोड़ा गुस्से वाला हो सकता है, क्योंकि मंगल के साथ सूर्य बैठा है यहाँ पे, बहुत ही दोनों ही बहुत ही हार्डकोर पर्सनैलिटी है, तो कहीं ना कहीं बहुत एग्रेसिव पर्सनैलिटी होगी, और ये पर्सनैलिटी जो एग्रेसिव होगी उसको आप कैसे डील करते हैं ये आपकी पर्सनैलिटी आप पे डिपेंड करता है। दूसरा पॉइंट वो ये है कि मून की दशा महादशा लगेगी छत्तीस तक, छत्तीस में छत्तीस तक माफ़ कीजिए, छब्बीस से छत्तीस तक का दस साल का मून की महादशा लगेगी। उस टाइम के आपका टाइम पीरियड काफ़ी अच्छा है, उस टाइम पे आपकी पसंद की चीज़ें ज़रूर होंगी। लेकिन बार बार यही बोलूँगा कि अगर आप सेकंड मैरिज का सोच रही हैं तो पहले रिलेशनशिप में जाइए, पहले अपने आप को गिव अप करिए उस रिलेशनशिप में, और आप गिव अप ये मत करिए जी कि अंधे हो जाइए किसी भी चीज़ को लेके, लेकिन अपनी एक्सपेक्टेशन मेटेरियलिस्टिक गुड्स से हटा के इमोशनल और वेल बीइंग को लेकर अगर आप चलेंगी और अपनी फीलिंग्स को अगर आप अंडरस्टैंड करके आगे चलेंगी तो आपकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आगे का जो। लेकिन हाँ, वो थोड़े गुस्सा, जो पर्सनैलिटी है, अगर रिलेशनशिप में किसी के साथ जा रहे हो वो थोड़ा गुस्से वाला होगा, तो इसलिए ज़रूर बोलूँगा जी कि सूर्य नमस्कार, सूर्य के उपाय करिए और मंगल के उपाय ज़रूर करिए। मंगल के उपाय मैंने कई वीडियोज़ में बोले, अगर आप वो फॉलो करती हैं तो करिए, नहीं तो पर्सनल रीडिंग में जब भी आप मुझे कॉल करेंगी तो मैं आपको ज़रूर मदद करने की कोशिश करूँगा। तो बहरहाल ये तीन कुंडलियाँ थी, आगे और भी कुंडलियाँ आएंगी और भी कुंडलियों की रीडिंग मैं देता रहूँगा। प्लीज़ जो जो मैंने रिक्वेस्ट भेजी है उस, उस रिक्वेस्ट मैंने आपको बोली है उनको फॉलो करिए। लिंक सॉरी चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और, और भी वीडियोज़ जो अभी बनने वाली हैं उसके रिगार्डिंग कुछ दिनों का वेट कर लीजिए। धन्यवाद।